बात करते हैं भोपाल से खबर है। आपको बता दें दमोह उपचुनाव मतगणना की तैयारियां पूरी मतों की गिनती कल हो जाएगी। आपको बता दें पॉलिटेक्निक परिसर में परिणाम आने के बाद जुलूस निकलने की संभावना है, जिस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। कोरोना गाइडलाइन का सख्ती से पालन करना होगा। आपको बता दें बीजेपी से राहुल सिंह लोधी और कांग्रेस के अजय टंडन के बीच ये मुकाबला है और कल चुनावी परिणाम सामने होंगे। दमोह उपचुनाव मतगणना की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। मतों की गिनती कल पॉलिटेक्निक परिसर में की जाएगी। वहीं परिणाम आने के बाद जुलूस निकालने पर प्रतिबंध रहेगा। तो आपको बता दें दमोह में उपचुनाव मतगणना की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। कल परिणाम भी सामने होंगे। काफी लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था पहले दमोह उपचुनाव होने का और उसके बाद जब उपचुनाव हो चुके हैं अब मतों की गणना होगी और कौन जीतेगा ये भी कल सामने होगा। बीजेपी से राहुल लोधी तो कांग्रेस के अजय टंडन मुकाबले में हैं। आपको बता दें कल प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला होगा। तो आपको बता दें उपचुनाव का परिणाम कुछ भी हो उसका असर सत्ता के समीकरणों पर नहीं पड़ेगा। भाजपा विधानसभा में 126 सदस्यों के साथ पूर्ण बहुमत में है, जबकि कांग्रेस की सदस्य संख्या पिचानवे है। अभी कुछ ही दिन पहले कांग्रेस विधायक कलावती भूरिया का निधन हो गया है, उसकी वजह से एक सीट रिक्त हो गई है। तो एक तरह से कहा जाए परिणाम कुछ भी हो लेकिन सत्ता के समीकरणों पर इस परिणाम का असर नहीं देखने को मिलेगा।
कह रहे थे जब तुम कहो।
तो आपको बता दें दमोह विधानसभा उपचुनाव की मतगणना कल पॉलिटेक्निक परिसर में होगी। परिणाम घोषित होने के बाद विजय जुलूस निकालने पर प्रतिबंध लगा दिया गया।
ऐसी उंगली दिखा।
तो इस खबर पर हमारे साथ हमारे संवाददाता आकर्ष लाइव जुड़ गए हैं। आकर्ष, आपसे जानना चाहेंगे, सत्ता के समीकरणों पर असर नहीं पड़ेगा, चाहे राहुल लोधी जीते चाहे अजय टंडन जीते, लेकिन एक तरह से कहा जाए काफी लंबे समय से दमोह में उपचुनाव का इंतजार किया जा रहा था और अब कल मतगणना होगी और किसके हक में फैसला आएगा ये देखने को मिलेगा, क्या जानकारी?
सुहांगी, सही कहा आपने। जिस तरीके से 17 अप्रैल को जब मतगणना हुई उसके बाद से ही लगातार अब दो तारीख का इंतजार किया जा रहा था और अब कुछ ही घंटे बचे हैं जब इंतजार खत्म हो जाएगा दोनों पार्टियों का। लेकिन जिस तरीके से तैयारियां हैं, यदि चुनाव आयोग की बात करें तो मतगणना की तैयारियां जो है वो पूरी हो चुकी हैं। यदि कोविड गाइडलाइन की बात करें तो कल मतगणना जो उम्मीदवार हैं उनको कोरोना टेस्ट करवाना होगा, उसके बाद जो मतगणना के तमाम एजेंट हैं उनका टेस्ट होगा, उसके बाद ही उन्हें काउंटिंग में हिस्सा लेने दिया जाएगा। तो कोविड नियमों का पूरा पालन किया जाएगा, शारीरिक दूरी बनाकर रखी जाएगी। यदि मैं पूरे चुनाव की बात करूं तो करीब 60 प्रतिशत वोटिंग हुई है, जिसमें से यदि मैं बात करूं ग्रामीण इलाकों में सबसे ज़्यादा करीब तिरसठ से चौंसठ परसेंट मतगणना देखने को मिली है। तो ग्रामीण इलाकों में करीब चौवन तिरपन से शहरी इलाकों में तिरपन से चौवन। लेकिन ये एग्जैक्ट पोल की बात करें तो एग्जैक्ट पोल हमेशा दिखाते रहे कि बीजेपी के खाते में ये सीट जा सकती है, लेकिन कल ही स्पष्ट होगा कि आखिर ये सीट किसके खाते में जाएगी। यदि मैं बात करूं दोनों ही उम्मीदवारों की, राहुल सिंह लोधी की बात करूं बीजेपी से या कांग्रेस की अजय टंडन की बात करूं, दो ही दोनों ही उम्मीदवारों ने कड़ी टक्कर दी। दोनों चुनाव की बात करें तो दोनों ही पार्टियों से जो मैदान में जो उम्मीदवारों के लिए पक्ष में प्रचार करने के लिए बड़ी संख्या में लोग पहुंचे थे, नेता पहुंचे थे। तो अब देखना होगा कल जो घड़ी है, कल शाम के पाँच बजे तक स्पष्ट हो जाएगा कि कौन के खाते में सीट जाएगी, लेकिन कोविड नियमों का पूरा पालन किया जाएगा, विजय जुलूस नहीं निकाला जाएगा। और कल जो है सुबह नौ बजे से वोटिंग शुरू होगी, करीब पाँच बजे तक वोटिंग खत्म हो जाएगी और उसके बाद ही स्पष्ट होगा कि ये सीट किस खाते में जाती है। शुभांगी।
बिल्कुल आकाश, बहुत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी के लिए। तो कल प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला होना है। दमोह उपचुनाव मतगणना की तैयारियां पूरी हो चुकी है। कल मतों की गिनती की जाएगी और चुनाव में कौन जीता है परिणाम भी घोषित हो जाएगा। आपको बता दें, परिणाम आने के बाद जुलूस निकालने पर प्रतिबंध रहेगा। कोरोना गाइडलाइन का सख्ती से पालन कराया जाएगा, क्योंकि लगातार संक्रमितों का आंकड़ा जिस तरह से पूरे प्रदेश में फैला हुआ है, उसको देखते हुए ये फैसला लिया गया है कि जुलूस निकालने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है।